आज हम करने वाले दो ऐसा कॉशन जिनमें आपको पैन चलाने की कोई नीड नहीं है दिखते इनको सॉल्व किया जा सकता है मैं तो पैन चलाओंगा ताकि आपको समझ रहा है कॉशन क्या दिया हुआ है 25 वाट 220 वोल्ट बल्ब एंड 100 वाट 220 वोल्ट बल्ब आर कनेक्टेड इन पैरलल कुछ चीजों को पसा में ध्यार मत्मे में समझना है दो बल्ब दिये हुए है एक है 25 वाट का 25 वाट और इसको कितना वोल्ट चाहिए 220 वोल्ट चाहिए तब यह 25 वोल्ट के परावर करफोमेंस देगा मतलब यह 440 वोल्ट के साथ साथ अब पैरलल कॉंभिणेशन कि एक खासियत होती है जो वोल्टे आप अप्लाए करो peach वही दोनों पेजायगा मतलब इसको cavalry कितना यह इस पर पोर में इसको भी कितना चाहिए 220 वोल्ट और जा कितना रहा है 440 वोल्ट तो जितना इसको वोल्टेज की उससे two times जा रहा है तो current भी बहुत ज़्यादा है इसमें flow होगी और यह damage कर देगा तो दोनों के दोनों fuse हो जाएंगे क्योंकि दोनों को ही ज़्यादा oldest जा रहा है हम निकाल भी सकते हैं यहाँ पर आप बड़ा process इसका यह है कि rated current निकालो इसकी उसके लिए पहले आपको इसका resistance निकालना पड़ेगा जैसे मैं इसका बताता हूँ कि फोड़ा easy पड़ेगा इसका resistance निकालते हैं तो R equals to V square by P में formula लगाऊ V square कितना है 220 multiply by 220 upon P 100 watt इकट गया, कितना आया 484 ohm आया यह तो इसका resistance आया अब इसको कितनी current की, maximum कितनी current को जहल सकता है rated current इसकी कि इससे जाना current नहीं होना चाहिए यह rated current निकाल रहा हूँ है मेरा तरीका है इसको ऐसे गोला करके निकालने का ऐसे को standard नहीं है कि rated current को ऐसे गोले में बंद करना है तो rated current अगर मुझे निकालना है तो वी अपॉन आर मुझे करना है भूल कर भी आप आइस इकल टू जो पी इक्वास टू विए वाला फॉर्मुला है उससे आइस इकल टू पी बाइबी मत कर लेना बिल्कुल अपोजिट आंसर आ जाएंगे यह नहीं करना है यहां पर वरना यह तो ऐसा आंसर लाएगा कि व को यह चैये बाई आर जगाना पड़ेगा तो हम रेटेट करेंट निकाल रहे तो रेटेट वोल्टेज ही डालना पड़ेगा 220 वोल्ट और अपॉन रजिस्तन्स 484 यह इसकी रेटेट करेंट है लेकिन आप क्या कर रहे हो नई करेंट क्या प्लो कराने दे रहे हो कितना वो कराब हो जाएंगे दोनों के दोनों क्यों को्सके तक पर लेंगे एक अगर फ्यू्जबा और सरी ओपन ऊट सरगित दोनों ही खीस होएंगे से औप्ष्ण स Reports दूसरे क dön़ से में फैन नहीं चरएंगे सबस़ल को हैं जो से कौशंट को 40W पावर प्रोवैड दरने के लिए दूसरा लिया आपने 100W का बल्प और इसको भी 220 वोल्ट चाहिए ही चाहिए तब जागे 100W के बराबर पावर देगा जादा मिल गए तो fuse होने के chances हो जाएगे और कम मिले तो dim जालेगा इसको किससे connect किया हमने 40W की supply से अब एक चीज़ समझो कि जब हम series में लगाते हैं appliances को तो current constant होती ही मतलब जिदनी current इस bulb में जाएगी उतनी current इसमें जाएगी current same रहने वाली है लेकिन इन पर voltage drop अलग-अलग होगा यह कैसे बता रहा हूँ वी क्वास टू आयार फॉर्मूले से जब current constant होगी तो वी proportional टू आर्ग होगा जिसका resistance ज्यादा उसके voltage drop ज्यादा वो ज्यादा तेज होगा bright होगा इसमें और इसमें power का difference है यह 100 वोट वाला यह 40 वोट वाला है और अब तक अगर आप यह video properly देख रहे हो सारे तो आपको समझ में आ गया होगा कि जिसकी power ज्यादा उसका resistance कम होता है और जिसकी power कम उसक तो मतला इसका resistance इस से काफी कम है तो इस पर voltage drop ज्यादा होगा इस पर कम होगा लेकिन देखना वाली बात यह है कि इसको फिर भी 220 वोल्ट चाहिए और आपने totally voltage कितना लगा दिया 40 वोल्ट यही जाकर distribute होगा मालनों इसका voltage है V1 और इसका voltage है V2 दोनों मिलाके कितना होगा 40 लेकिन हमें बताए यह V1 बहुत कम होगा 220 वल्ट से और यह V2 भी बहुत कम होगा 220 वल्ट से तो फ्यूज और चांस ही नहीं है दोनों के दोनों बल्ब कैसे जलने वाले हैं काफी जयादा डिम जलने वाले हैं वह सकता है कि जलते भी नहीं देखिया अगर थोड़े से उज इस तरह के छोटे छोटे वीडियो मुझे बनाने में सुविधा रदी इसलिए छोटे वीडियो बनाता हूं अई हो आपको समझ में आ रहे होंगे सारे के सारे तो आप लाइक जरू करो सब्सक्राइब करो और शेर जरू करो थेंक्स पूर वाचिंग